Welcome back students, आप सभी का स्वागत है Trends Education के चैनल पे। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ओसी के सब्जेक्ट के बारे में, जो कि चैप्टर नंबर टू हम देखने वाले हैं। चैप्टर नंबर टू जो Functions of Management दिया गया है, तो Functions of Management के बारे में हम फोकस कर लेते हैं क्या दिया गया है। तो हम Functions of Management का जो है मीनिंग देख लेते हैं कि क्या दिया गया और क्यों इंपॉर्टेंट है ये। According to L A L N, management is what manage manager does. तो क्या बोला गया है, एक डेफिनेशन बताया गया है Functions of Management के बारे में कि जो डेफिनेशन जो है एल ए एल एन ने बताया है, क्या बोला है, सिंपल सा एक लाइन बोला है कि मैनेजमेंट क्या है जो मैनेजर करता है, management is what manager does. तो ये डेफिनेशन बहुत ही आसान है, सरल है। तो क्या बताया गया आगे देखते हैं। The definition focus on the role of manager in the form of different function. The, the functions of manager start with planning and end with controlling. Every function is interrelated with each other. They are inseparable in nature. Management functions concerned with all levels of management. Different management thi-, thinkers have classified functions of management differently. तो क्या बोला गया है, L N, L A L N बोलते हैं कि मैनेजमेंट क्या है जो मैनेजर करता है। तो ये जो डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन किसके ऊपर बेस करेगा, वो मैनेजमेंट के ऊपर बेस करेगा जो कि मैनेजर करने वाला है, जो कि स्टार्टिंग पॉइंट होगा प्लानिंग और एंडिंग पॉइंट होगा कंट्रोलिंग। यानी कि जो मैनेजमेंट होता है वो स्टार्ट होता है प्लानिंग से और ख़त्म होता है कंट्रोलिंग पे। तो जितने भी मैनेजमेंट फंक्शन है वो क्या है, सबके सब इंटर रिलेटेड है। इंटर रिलेटेड का मतलब एक दूसरे से सब जुड़े हुए हैं, कोई भी अलग नहीं है। तो ये जो है आप सेपरेट नहीं कर सकते हो। अगर प्लानिंग को आप लेते हो तो उसके आगे का जो फंक्शन दिया है उसे भी आपको निभाना पड़ेगा, उसके बिना आगे नहीं बढ़ सकता। तो क्या बोला गया है कि जितने भी मैनेजमेंट के फंक्शंस हैं, जितना भी डेफिनेशंस है, अलग-अलग थिंकर्स ने अलग-अलग डेफिनेशंस बताया है। तो और एक डेफिनेशन देख लेते हैं अकॉर्डिंग टू हेनरी फायल के हिसाब से, to management is to forecast and to plan, to organise, to command and to control. तो क्या बोला गया कि मैनेजमेंट क्या है, मैनेजमेंट क्या है, एक टाइप का फोरकास्टिंग। फोरकास्टिंग का मतलब होता है फ्यूचर का अनुमान लगाना। तो मैनेजमेंट क्या है, फ्यूचर का अनुमान लगाना, उसके हिसाब से प्लान करना, उसके हिसाब से ऑर्गेनाइज करना, कमांड देना और कंट्रोल करना। तो ये बताया गया and according to Henri Fayol के हिसाब से। आगे देखते हैं लूथर ग्लेरिक क्या कहते हैं। तो ये क्या बोले हैं मैनेजमेंट के बारे में, Luther Gulick has given a keyword POSDCORB, P O S D C O R B, for management function, where P stand for planning, O for organizing, S for staffing, D for directing, C, C O for coordinations, R for reporting and B for budgeting. Reporting and budgeting function are summarized in the function called as controlling. तो क्या बोला गया है कि लुथर गुलिक ने जितने भी मैनेजमेंट फंक्शंस थे उसको एक वर्ड में कन्वर्ट कर दिया जिसका नाम है PODCORB, जिसके अंदर P का मतलब है प्लानिंग, O का मतलब है ऑर्गेनाइजिंग, S का मतलब है स्टाफिंग, D का मतलब है डायरेक्टिंग, C O का मतलब है कोऑर्डिनेशंस और R और B का मतलब है रिपोर्टिंग एंड बजटिंग। जहाँ पे रिपोर्टिंग और बजटिंग को ये माना गया है कि ये क्या है, कंट्रोलिंग का हिस्सा है, तो कंट्रोलिंग के अंदर देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम one by one P O S D C O R B ये पूरे को हम देखेंगे वन बाय वन, उसके एडवांटेजेस, उसके इम्पोर्टेंस, उसके डिसएडवांटेजेस अगर दिया है तो। ठीक है, तो हम इम्पोर्टेंस तो देख ही लेंगे। तो फर्स्ट वाला जो है प्लानिंग, जो कि स्टार्टिंग पॉइंट है Functions of Management का, उसके बारे में हम फोकस कर लेते हैं कि उसका क्या दिया गया है मीनिंग। अब सभी को पता होगा कि प्लानिंग क्या होता है। तो प्लानिंग के अंदर हम देख लेते हैं क्या दिया गया है, मीनिंग क्या है, उसके डेफिनेशंस। तो planning is the basic functions of management. Every functions of management is based on planning. It include deciding the thing to be done in advance. Planning is an intellectual process of logical thinking and rational decision making. It focuses on organization's objective and develop various course of actions. Designing a proper planning and implementing according is the key of achieving the objective of an organization. So क्या सिंपल बोला है कि प्लानिंग क्या है, किसी भी मैनेजमेंट का पहला कदम होता है प्लानिंग। तो Functions of Management के अंदर प्लानिंग क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट है, और प्लानिंग ही बताता है कि हमें फ्यूचर में क्या करना है, which is deciding in advance. ठीक है, और प्लानिंग क्या है, एक टाइप का इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, मतलब यहाँ पे आपके आइडियाज़ लगेंगे, क्रिएविट क्रिएटिविटीज लगेंगे और आपका जो ब्रेन है वो काम करेगा। That is known as intellectual process है प्लानिंग। और लॉजिकल थिंकिंग है, वही मैंने बताया जो आइडियाज़ वगैरह आपके ब्रेन से लग रहा है। ठीक है, उसके हिसाब से आप आ, कहीं ना कहीं डिसीजन मेकिंग करोगे और उसके हिसाब से अपने बिजनेस का ऑब्जेक्टिव रखोगे और ऑब्जेक्टिव गोल वगैरह सेट करने के बाद आप उसके हिसाब से कोर्स ऑफ एक्शन चूज़ करोगे। कोर्स ऑफ एक्शन का मतलब है जो भी आपने लक्ष्य लगाया है उसके हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से सही तरीके से जो काम आप करने वाले हो अपने लक्ष्य के लिए, उसे ही कोर्स ऑफ एक्शन कहेंगे। तो वही बताया कि प्लानिंग क्या है, उसे जो है प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करने के लिए और ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करने के लिए मैनेजमेंट फंक्शंस को सही ढंग से कहीं ना कहीं प्लानिंग को अंजाम देना पड़ेगा।
देन आफ्टर हम देख लेते हैं कुछ डेफिनेशंस दिया गया है। डेफिनेशंस क्या-क्या दिया गया है, यहाँ पे आपको लगभग दो डेफिनेशन देखने को मिलेगा। पहला जो है कुंट्स एंड ओडेनल के रूप में और सेकंड जो है जेम्स टोनर के रूप में। तो पहला देख लेते हैं कुंट्स ओडेनल का क्या दिया गया है। Planning is deciding in advance what to do, how to do it, when to do it and who is to do it. Planning bridge the gap from where we are and where we want to go. It makes possible things to occur which would not otherwise occur. तो क्या बोला गया है, प्लानिंग क्या है, आप एडवांस में जो डिसाइड करते हो वही प्लानिंग है। तो एडवांस में क्या-क्या आप डिसाइड कर सकते हो, जैसे कि व्हाट टू डू, क्या कर सकेंगे हम, क्या करते हैं, कैसे करेंगे, किस हिसाब से करेंगे, कौन करेगा इसको। तो सिंपल बोला है कि प्लानिंग क्या है, जो गैप है जहाँ पे हम खड़े हैं और जहाँ पे हमें जाना है अपने लक्ष्य तक, उस गैप को पूरा करने का काम करता है प्लानिंग। ठीक है, तो ये जो पॉसिबल थिंग है कहाँ पे कर, कौन करता है, प्लानिंग करता है, उसके अलावा कोई और नहीं करेगा। अगला हम बात कर लेते हैं जेम्स टॉनर क्या बोलते हैं प्लानिंग के बारे में। Planning is the process of establishing goal and a suitable course of action for achieving this goal. ये मैंने पहले ही बता दिया कि प्लानिंग क्या है। प्लानिंग जो है आपको मदद करता है गोल को सेट करने में, बिजनेस के टारगेट को सेट करने में। एंड एक बार टारगेट सेट हो गया तो अब आपको चूज़ करना है कि उसका टारगेट के हिसाब से क्या-क्या एक्शन हमें लेना है। That is known as course of action for achieving this goal.
तो इस वीडियो में बस इतना ही, इतना ही देखना था। आगे की बात हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, importance देखेंगे प्लानिंग का कि क्या दिया गया है। ठीक है, तो हमारे Telegram group को ज्वाइन कर सकते हो, अगर आपको कोई भी डाउट होगा हम वहाँ पे आपके doubts का आंसर दे देंगे। ठीक है, तो लिंक जो है टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आगे की बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड धन्यवाद।